क्या नरेंद्र modi को इस बात की चिंता सताने लगी है कि 2024 में उनकी सरकार गिर जाएगी? 2024 के अंत में उनकी सरकार बैकफुट पे आ जाएगी। BJP के चाणक्य कहे जाने वाले अमित शाह की कोई रणनीति काम नहीं आने वाली है। आखिर इस सर्वे ने क्या खुलासा कर दिया है कि भाजपा की नींद हराम हो गई है, भाजपा में मीटिंग पे मीटिंग चल रही है। क्या कुछ है इस सर्वे में, आइए हम जानते हैं अपने एडिटर पुरुषोत्तम से। पुरुषोत्तम, क्या है यह खबर कि इस सर्वे के आने के बाद BJP में हलचल सी माहौल हो गई है और मीटिंग पे मीटिंग चल रही है, भाजपा की नींद हैरान हो गई है कि कैसे इस बार विधानसभा चुनाव को पार कर लिया जाए। क्या है सर्वे?
देखिए, ये बात तो आदर्श, सबसे पहले आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये बात तो एकदम तय है कि भाजपा की नींद हराम हो गई है और नरेंद्र modi को चिंता सताने लगी है। जिस सर्वे की आपने बात की वो सर्वे है csds का। csds का पहले फुल फॉर्म आप जान लीजिए।
जी जी।
csds का फुल फॉर्म होता है centre for the study of developing society. csds ने एक सर्वे किया है और इसने लोकसभा का भी सर्वे किया था, चुनाव का, चुनावी सर्वे ये हमेशा करते रहती है ये एजेंसी जो है।
जी जी।
और इस बार जो इसने सर्वे किया है, इस सर्वे के रिपोर्ट के आने के बाद भाजपा की वास्तव में नींद हराम हो गई है। और पहले से ही आप देखते आइए सर्वे में क्या कुछ है उसको तो मैं बताऊंगा, लेकिन पहले से भी आप देख रहे हैं कि भाजपा में बगावती तेवर देखे जा रहे हैं।
जी जी।
चाहे बात उत्तर प्रदेश की कर लें या फिर जदयू और tdp के साथ जो गठबंधन है, nda गठबंधन, उसकी कर ले, हाँ, या फिर आरएसएस की कर ले।
अपने ही नेता अपने नेता के बात का कटाव कर रहे हैं,
तो ये जो तीन चीज़ें हैं जो अभी भाजपा के जो इंटरनल क्राइसिस होता है, जो इंटरनल आपको विवाद होता है, जो इंटरनल डिस्प्यूट्स होता है, ये अभी तीन चीज़ों के कारण है। तीन मुख्य कौन कौन सी चीज़ है? उत्तर प्रदेश, योगी के साथ में क्या रिवेंज है सबको पता है, बताने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा, आरएसएस के साथ लोकसभा के चुनाव के टाइम से ही जो विवाद चल रहा है वो भी सबको पता है, जेपी नड्डा के बयान से लेकर के।
जी जी।
और आरएसएस ने हालांकि अभी मीटिंग भी किया है, अमित शाह उस मीटिंग में गए भी थे, नरेंद्र modi उस मीटिंग में नहीं थे।
नहीं,
तीसरा जो इंटरनल डिस्प्यूट की बात है, विवाद की बात है, वो विवाद ये है कि tdp और जदयू का जो गठबंधन है, nda गठबंधन है, उसमें लगातार नीतीश कुमार को लेकर के देखिएगा मीडिया का कवरेज इतना ज़्यादा हो गया है कि नीतीश कुमार पलटी मार देंगे, नीतीश कुमार अब भाजपा के साथ नहीं रहेंगे, नीतीश रोज एक नई खबर आ रही है।
रोज एक नई खबर आती है।
लेकिन csds का जो अभी विगत दिनों सर्वे आया है, जिसके हेड संजय कुमार ने एक निजी न्यूज चैनल पे बैठ करके उस सर्वे की जानकारी दी है और उन्होंने सब कुछ इस सर्वे में बता दिया है। और आपको मैं बताते चलूं कि इस सर्वे में साफ तौर पे यह कहा गया है कि जो तीन राज्य हैं जिसका चुनाव 2024 में होने जा रहा है, जिसमें हरियाणा है, जिसमें महाराष्ट्र है और जिसमें झारखंड है, इन तीनों राज्य में भाजपा बैकफुट पे आने जा रही है, यानी भाजपा को हार का सामना करना पड़ेगा।
झारखंड
और इन तीस इन और इन तीनों राज्यों में अगर भाजपा हार जाती है तो केंद्र की राजनीति में इसका बड़ा असर पड़ेगा और दिल्ली में जो सरकार चल रही है, यानी भारत सरकार जो nda की सरकार है, वो टूट जाएगी, यानी nda गठबंधन की सरकार पर बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ने जा रहा है और nda सरकार धराशायी हो जाएगी, क्योंकि पहले ही से ही स्टेट के साथ जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है सेंट्रल का, जैसे उत्तर प्रदेश के साथ चल रहा है। अब देखिए इस सर्वे को मैं थोड़ा डिटेल में आपको बता देता हूँ कि इस सर्वे ने साफ तौर पे कहा है कि महाराष्ट्र, हरियाणा और झारखंड, ये जो तीनों राज्य हैं, और तीनों राज्य में सबसे महत्वपूर्ण महाराष्ट्र को बताया है। और महाराष्ट्र को इस सर्वे में कहा गया है कि भाजपा के पास अभी भी एट प्रेजेंट भाजपा के पास वहां महाराष्ट्र में आपको बता दें कि 288 विधानसभा के सीट हैं और एट प्रेजेंट में 103 सीट भाजपा के पास में है। और इस बार अगर चुनाव जो अभी होने जा रहा है, इस बार इस सर्वे ने कहा है कि BJP 55 से 60 सीट ही जीत पाएगी, यानी महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा डैमेज भाजपा को होने जा रहा है, क्योंकि 103 से कोई अगर पार्टी, इतनी बड़ी पार्टी 103 सीटों पर वहां बनी हुई है और वो 55-60 सीटों पर चली आ जाती है, तो इसका इम्पैक्ट तो देखने को ही पड़ेगा। अब आप पूछिएगा आदर्श की अब आप पूछिएगा आदर्श कि 103 से भाजपा 55-60 पे कैसे आ जाएगी, तो इसका मैं कुछ कारण बता देता हूं।
और हमने और हमने
देखिए, महाराष्ट्र में अभी जो तमाम दलों का एक गठबंधन है अपोजिशन में, यानी nda गवर्नमेंट के अपोजिशन में, जिसमें उद्धव ठाकरे प्लस राहुल गांधी और प्लस शरद पवार, ये तीनों लोग का जो अभी कॉम्बिनेशन है ये मजबूत है। उद्धव ठाकरे को भी अब महाराष्ट्र पॉलिटिक्स से आप बाइकाट नहीं कर सकते हैं, इसलिए नहीं कर सकते हैं कि आपको याद होगा कि उद्धव ठाकरे महाराष्ट्र के तो एक बड़े कैडर के नेता हैं ही, और उनके, उनका तो महाराष्ट्र में जो उनका सेना है, क्या नाम है, शिवसेना।
नहीं कर सकते। शिवसेना।
शिवसेना को हालांकि अलग बात है कि बगावत हो गई, शिंदे वहां से निकल करके चले गए, लेकिन उद्धव ठाकरे को वहां जो है बाइकाट आप नहीं कर सकते हैं।
हमने हमने अभी लोकसभा के चुनाव में, महाराष्ट्र लोकसभा चुनाव में उद्धव ठाकरे ज़्यादा अच्छा किए थे एकनाथ शिंदे से।
हाँ जी, आपने देखा ज्यादा अच्छा कर पाए थे। और दूसरी तरफ आप देखिएगा राहुल गांधी का भी कद बढ़ा है, leader of opposition बने हैं राहुल गांधी।
जी जी, leader of opposition का पद मिला है।
और शरद पवार के बारे में तो आप जानते ही हैं कि शरद पवार एकमात्र ऐसे नेता हैं कि आपने कभी नहीं देखा होगा कि कोई बड़ा नेता अपोजिशन का उनके अगेंस्ट में साफ तौर पे कोई बयान देता हो, सब लोग उनको इज्जत करते हैं।
इज्जत करते हैं।
तो ये तीनों लोगों का जो कॉम्बिनेशन है महाराष्ट्र में। और दूसरा एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा आदर्श ये है कि आपने देखा कि लोकसभा चुनाव के दौरान जिस तरह से बेरोजगारी का मुद्दा था, जिस तरह से अग्निवीर का मुद्दा था, ये मुद्दा कहीं ना कहीं और तमाम मुद्दों के साथ साथ आगे था, उन सब में आगे था, जिसका भारी खामियाजा भाजपा को भुगतना पड़ा। डिमोनेटाइजेशन, बेरोजगारी, तमाम तरह का जो अपोजिशन के द्वारा उठाया गया मुद्दा था, उसमें अग्निवीर का मुद्दा भी बहुत बहुत महत्वपूर्ण था, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण था।
सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण था।
और दूसरी तरफ मैं आपको हाँ, इसका असर भी लोकसभा चुनाव में देखा।
और इसका असर भी दिखा लोकसभा के चुनाव में।
दूसरी तरफ मैं आपको बता दूं कि विधानसभा का चुनाव है, ये मुद्दे तो रहेंगे, कुछ लोकल मुद्दे भी रहेंगे, लेकिन csds का अगर ये रिपोर्ट कहता है कि भाजपा महाराष्ट्र में 103 से 55-60 पर आ जाएगी, तो ये भाजपा के लिए साफ तौर पे चिंता का विषय है और भाजपा इस पर गहन चिंता भी कर रही है।
और और कहा जाता है कि अगर आपने महाराष्ट्र जीत लिया तो दिल्ली जीत लिया।
हाँ देखिए, कारण क्या है, महाराष्ट्र जो मुंबई है, मुंबई को कहा जाता है इकोनॉमिक कैपिटल ऑफ इंडिया।
जी जी।
सबसे ज़्यादा जो है धन की प्राप्ति, रेवेन्यू का कलेक्शन कहाँ से होता है?
रेवेन्यू महाराष्ट्र।
मुंबई से, महाराष्ट्र से होता है। और उस जगह पर अगर आपकी सरकार है तो फिर बल्ले बल्ले है, पूछना क्या है। अब चलिए, मैं ये तो महाराष्ट्र की बात हो गई, अब बात आती है हरियाणा की। हरियाणा में टोटल नंबर ऑफ सीट्स ऐसे, हाँ, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली का जो सीट है वो 90 है और 90 में भाजपा के साथ अभी जो सीट है वो 40 सीट है।
सीट नब्बे।
कांग्रेस के पास 31 सीट हैं और वहीं दुष्यंत चौटाला की जो पार्टी है उसके पास 10 सीट हैं। अभी आप देख रहे हैं कि दुष्यंत चौटाला वर्सेस भाजपा वहां पर हो गई है, क्योंकि हाँ कुछ दिन पहले था और अब ये गठबंधन, हाँ अब ये गठबंधन टूट गया है।
अभी कुछ दिन पहले दोनों का गठबंधन था, साढ़े चार साल तक सरकार चली।
तो कांग्रेस के पास 31 और दुष्यंत चौटाला के पास 10, 31 और 10 दोनों सीटों को मिला दीजिएगा तो कितना सीट हो जाएगा?
इकतालीस,
41। और हरियाणा में अभी भाजपा के पास में कितनी सीटें हैं?
चालीस,
40। तो अब बाकी जो निर्दलीय हैं और जो हाँ सरकार चल रही है, तो ये गठबंधन भी अभी देखिएगा कि 31 10 41 सीट पर तो ये ऐसे ही मजबूत है, यानी जब चुनाव होगा तो 41 सीट पर तो ये आराम से फाइट कर लेंगे।
निर्दलीय, उनसे मिलकर सरकार चल रही है।
तो हरियाणा का भी चुनावी दंगल आसान नहीं है भाजपा के लिए।
और भाजपा के लिए एक और आसान नहीं है, जैसे मनोहर लाल खट्टर जो अब केंद्रीय नेतृत्व में चले गए हैं।
हाँ, अब वो केंद्र में, केंद्र में, केंद्रीय नेतृत्व में चले गए।
मनोहर लाल खट्टर को ऐसा नेता माना जाता है, जमीनी नेता माना जाता है।
हाँ, तो अब है नहीं, पैठ है,
हरियाणा में उनकी पूरी पैठ है और जब तक थे दुष्यंत चौटाला को साथ रखे थे, उनके जाते ही भाजपा में अंदरूनी खटपट शुरू हुई और जिससे भाजपा और वहाँ पे कमज़ोर हो गई।
साथ रखे थे। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। अब देखिए, हरियाणा में जो अभी भाजपा 40 सीटों पर है और वहीं कांग्रेस और दुष्यंत चौटाला की अगर सीट मिला दी जाए तो 41 सीट है। तो हरियाणा की लड़ाई तो बहुत टफ होते दिखाई दे रही है। देखिए, महाराष्ट्र में भाजपा csds का रिपोर्ट है, ठीक है, 103 से 55-60 के बीच में आती है कि नहीं आती है, लेकिन जब आप हरियाणा का कैलकुलेशन कीजिएगा तो हरियाणा में तो यह साफ समझ में आएगा कि ये बहुत ज़्यादा मुश्किल है कि फिर से भाजपा सरकार में आ जाए। अब तीसरी तरफ हम बात कर लेते हैं झारखंड की।
और नहीं नहीं, एक मिनट रुकना चाहूँगा।
हाँ
और नायब सिंह, नायब मुख्यमंत्री हैं, वो सबको समेटने में कामयाब नहीं रहे।
हाँ हाँ, नहीं आपसे, हाँ नहीं नहीं है। देखिए, अमूमन ऐसा होता है।
वो जब से मुख्यमंत्री बने हैं भाजपा में अंदर खटपट शुरू हुई है।
देखिए, आपको बताते चले आदर्श कि मुख्यमंत्री तो बना दिया जाता है। अब आप देखिए, मध्य प्रदेश को ही देख लीजिए, शिवराज सिंह चौहान के नाम पर मध्य प्रदेश का चुनाव हुआ, असेंबली इलेक्शन, और मामा बड़ा इम्पैक्ट रखते हैं मध्य प्रदेश के चुनाव में।
जी जी किला फतह हो गया।
उनके बैनर पोस्टर पे चुनाव जीता गया, उनके भाषण पर चुनाव जीता गया और उन्होंने जो काम किया है उस पर चुनाव जीता गया।
जी जी।
लेकिन मुख्यमंत्री किसको बनाया गया?
मोहन यादव।
मैंने 2024 में जब ये लोकसभा का चुनाव हो रहा था तो मोहन यादव का मैं एक कैंपेन देख रहा था। उस कैंपेन में मैंने मैंने देखा कि मुख्यमंत्री के कैंपेन में भीड़ नहीं है, रोड पर उनकी रैली चल रही है और लोग अपने काम में व्यस्त है। मोहन यादव हाथ हिला रहे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता है। वहीं मध्य प्रदेश में अगर सीएम शिवराज सिंह चौहान होते तो बात कुछ और होती। अब जीता जागता उदाहरण अपने बिहार में देख लीजिए, सम्राट चौधरी को उप मुख्यमंत्री बनाया गया। उप मुख्यमंत्री और सम्राट चौधरी लगातार लोकसभा चुनाव में कैंपेन किए, क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ।
कुछ नहीं कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ा।
अपने कम्युनिटी का वोट भी ट्रांसफर सम्राट चौधरी नहीं कर पाए।
नहीं कर पाए।
अगर कर पाते तो उपेंद्र कुशवाहा चुनाव जीतते कि नहीं जीतते?
जी जी एकदम।
दूसरे तरफ आरोप भी लगा कि ये लोग जो है उपेंद्र कुशवाहा को चुनाव जिताना, जीतने देना नहीं चाहते थे।
मोहरा बनाया था।
तो सम्राट चौधरी को बाद में खामियाजा क्या भुगतना पड़ा, भाजपा के अध्यक्ष सम्राट चौधरी को हटा दिया गया और चर्चा तो ये भी है कि अब उनको उप मुख्यमंत्री के पद से भी हटा दिया जाएगा।
पद से भी हटाया जाए।
तो भाजपा, ये बात सही है कि प्रैक्टिस करती है, प्रैक्टिकल करती है, नए नेताओं को मौका देती है और नए नेता जो हैं वो उस चीज़ को इम्प्लीमेंट नहीं कर पाते हैं, वोट ट्रांसफ़र नहीं कर पाते हैं, वोट कन्वर्ट नहीं कर पाते हैं, ये दूसरी बात है। अब झारखंड की बात कर लेते हैं। देखिए, झारखंड के लिए सबसे बड़ी बात है कि वहाँ जो जेएमएम की पार्टी है और हेमंत सोरेन अभी अभी जेल से बाहर आए हैं। देखे हुएगा एकदम दाढ़ी वाड़ी बढ़ा करके हेमंत सोरेन, और जिस तरह मीडिया में उनकी बयान चल रहे थे, जिस तरह वो बता रहे थे सारी चीज़ें, तो उनका सिंपैथी वोट जो है, यानी झारखंड के लोगों का सिंपैथी वोट आज भी हेमंत सोरेन के साथ में बना हुआ है, जुड़ा हुआ है।
जुड़ा हुआ है।
और जब से जेल से बाहर हुआ है, लोगों का सेंटिमेंट उनके प्रति बहुत ज़्यादा हो चुका है। अब देखिए, झारखंड में टोटल नंबर ऑफ सीट कितना है? 81।
एट्टी वन।
और वहाँ भाजपा के पास में कितनी सीटें हैं? तो 25 सीटें हैं। और कांग्रेस के पास कितनी सीटें हैं?
सोलह सीटें।
16 सीटें हैं। और जेएम के पास कितनी सीटें हैं?
तीस सीट।
30 सीटें हैं। जेएम के पास 30 सीटें, भाजपा के पास 25 और कांग्रेस के पास 16 सीटें हैं। तो अब देखिए, अगर भाजपा को हटा दीजिए तो 30 और 16, जेएम की 30 और कांग्रेस की 16, 46 सीट।
छियालीस।
तो ऐसे ही 46 सीट पर वहां मजबूत है, अपोजिशन मजबूत है और जेएम सरकार चला रही है हेमंत सोरेन, तो एक सिंपैथी वोट में मिला है।
जी शुरू से मज़बूत है। और हेमंत सोरेन जब से जेल से आए हैं एक अलग सिंपैथी की लहर है।
तो यहाँ भी भाजपा को बड़ी हार का सामना करना पड़ेगा। ये जो अभी मैं आंकड़े आपके सामने csds का रख रहा हूँ, ये इसीलिए रख रहा हूँ कि दर्शकों को भी पता चले कि जो हाँ, कि दर्शकों को भी पता चले कि आगामी जो विधानसभा चुनाव है 2024 में।
और यहाँ पे उसका प्रैक्टिकल हो रहा है।
हालांकि मैं आपको बताते चलूं कि हरियाणा का चुनाव का अनाउंसमेंट हो गया है इलेक्शन कमीशन के द्वारा, एक अक्टूबर को इलेक्शन होगा और रिजल्ट चार अक्टूबर को आएगा।
चार अक्टूबर को।
जम्मू कश्मीर का भी आदर्श चुनाव का हो गया है नब्बे सीटों पर।
एक ही दिन नब्बे सीटें पे चुनाव होगा।
तो जम्मू कश्मीर में तो राष्ट्रपति शासन लगा हुआ था, तो वहाँ भी चुनाव अब होने जा रहा है, वहाँ का भी रिजल्ट बड़ा इम्पैक्ट डालेगा इस बार। तो ये जो तीन स्टेट की जो मैं आपके सामने में बात किया हूँ, अगर ये तीनों स्टेट में भाजपा चुनाव हार जाती है तो ये बहुत बड़ा एक कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा, बगावत हो जाएगा भाजपा के अंदर में। अब देखिए, उत्तर प्रदेश जैसे जगह पर भाजपा लोकसभा के चुनाव में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाई, वहाँ राम मंदिर बना, भाजपा का सबसे बड़ा अगर चुनावी एजेंडा लेकर के चले राम मंदिर था, और मंदिर के लिए जो लड़ाई हुई, जो सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया और जिस तरह भव्य रूप से मंदिर का जो अभी हाँ चुनाव से पहले बनाया गया और वहाँ मंदिर में भगवान रामलला की मूर्ति की स्थापना हुई, तो यह माना जा रहा था कि उत्तर प्रदेश की 80 सीटें और बिहार की 40 सीटें, 120 सीटों पर अब की राम के नाम पर ये 120 सीटें एकदम नैया पार हो जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ।
राम मंदिर था। चुनाव से पहले मनाया गया। मिल जाए। नहीं।
तो चालीस पर आ सिमट गई।
303 से भाजपा 240 पे आकर सिमट गई।
तो आपने देखा कि उत्तर प्रदेश में जब यह हुआ तो उत्तर प्रदेश हारने के बाद भाजपा में इतना बगावत हो रहा है। तो अभी ये तीन स्टेट हैं, अगर ये तीनों स्टेट चुनाव हार जाती है, भाजपा यहाँ सरकार नहीं बना पाती है, तो आपको क्या लगता है कि भाजपा का गठबंधन tdp और जदयू के साथ उसी तरह से बना रहेगा? देखिए, आने वाले 2024 के बाद 2025 में भी एक बड़ा खेला होने जा रहा है। बिहार में विधानसभा चुनाव होगा 2025 में, और जब बिहार में विधानसभा चुनाव होगा तो मैंने आपको उसी दिन बताया था कि नीतीश कुमार अभी क्या कर रहे हैं, तो नीतीश कुमार अभी बैलेंस कर रहे हैं।
बैलेंस कर रहे हैं।
तो नीतीश कुमार इस तीनों जगह के चुनावी रिजल्ट का परिणाम, चुनावी चुनावी जो परिणाम होगा उसका इंतजार करें।
उसका इंतज़ार कर रहे हैं।
वो देखेंगे कि लोगों का सेंटिमेंट जो है, वोट बैंक जो लोग का कितना है, लोग कितना भाजपा के साथ जुड़ रहे हैं।
भाजपा के साथ कितना है?
अगर नीतीश कुमार को लगेगा कि नहीं तीन स्टेट हारी गए, यूपी का हाल खस्ता बेहाल है, अब बिहार की बारी है, तो हम भी भाजपा के साथ बने रहेंगे तो हम भी डैमेज हो जाएंगे, तो फिर मुख्यमंत्री का कुर्सी भी चला जाएगा, तो बचाना तो मुख्यमंत्री का कुर्सी भी है।
बेहाल है।
तो नीतीश कुमार अपना बगावती तेवर 2025 के दिखाएंगे और tdp को भी ये एहसास हो जाएगा कि अब भाजपा के साथ बने रहना हमारे लिए ठीक नहीं होगा, उचित नहीं होगा।
फिर से दिखाएँगे और खेला करेंगे। उचित नहीं है।
देखिए, जो ड्राइविंग सीट होता है और जो ड्राइवर होता है, वही अगर लड़खड़ाने लगे, वही ठीक से नहीं चले, तो बाकी के डब्बे का क्या हाल होगा, पीछे बैठे लोगों का क्या हाल होगा, सब लोग बेहाल हो जाएंगे।
सब लोग बेहाल रहेंगे।
तो वहीं अभी भाजपा के साथ हो रहा है। भाजपा बहुत बड़ी पार्टी है, भाजपा सरकार चला रही है, लेकिन भाजपा के साथ सबसे बड़ी दिक्कत क्या हो रही है कि लगातार भाजपा का डाउनफॉल होते हुए दिखाई दे रहा है, जिस तरह से csds के रिपोर्ट में भी दिखाई दिया है। तो अब देखना यह है कि तीनों राज्यों का चुनाव का जो परिणाम आता है, उस चुनाव में भाजपा कहाँ रहती है, वही रिजल्ट या वही परिणाम या आगे जा कर के फैसला करेगा कि केंद्र में किसकी सरकार होगी। धन्यवाद आदर्श।
बहुत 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 धन्यवाद। तो यह था csds का फुल सर्वे का रिपोर्ट। धन्यवाद, देखते रहिए Final Post.